गाजा में इसराइल और हमास की जंग अब और भी भीशन होने वाली है क्योंकि नितन्याहु ने रफा पर चड़ाई करनी की पूरी तैयारी कर ली है लेकिन वहीं दूसरी तरफ इसराइल को घुटनों पर लाने के लिए उस पर चौतरफा हमले शुरू हो गए है एक तरफ जहां गाजा में हमास के लड़ाके आईडिय अफ पर ताबर तोड हमले कर रहे हैं वहीं दूसरी तरफ इराक और बहरीन से खुले नए फरंट ने इसराइल की मुश्किले और बढ़ा दी है इन तीनों ही मोर्चों से इसराइल पर भीशन हमले हो रहे हैं ताकि इसराइल पर गाजा में युद्विराम को लेकर दबाव बनाया जा सके और अब इसी कड़ी में बहरीन से इसराइल पर दूसरा सबसे बड़ा हमला हुआ है यह हमला बहरीन के प्रतिरोधी समू ने किया है आपको बता दे कि इस से पहले बहरीन के आल अश्टर ब्रिगेड ने 27 अपरेल को इसराइल के इलट शहर के ट्रकनेट इलाके पर एक ड्रोन हमला किया था यह हमला इसराइल की ट्रांस्पोर्ट कमपनी पर हुआ था और अब 2 माई 2024 को बहरीन के इसी संगठन ने दोबारा इसराइल पर हमला किया है हाला कि पिछली बार इस संगठन ने हमले का वीडियो जारी किया था लेकिन इस बार उसने कोई वीडियो फुटेज जारी नहीं किया है और ये दावा किया है कि उसका ड्रोन हमला सफलता पूरवक टार्गेट पर लगा है लेकिन बहरीन के प्रतिरोधी समू के इस दावे पर इरान की न्यू जेजंसी आई आर एने ने चार मई दो हजार चौबिस को अपनी खबर में कहा कि बहरीन के प्रतिरोधी समू ने दूसरी बार इसराइल पर हमला किया है ये हमला आलश्टर ब्रिगेड ने गाजा में फिलिस्तीनियों के समर्थन में किया है लेकिन बड़ा सवाल ये उठता है कि आखिर इतने वक्त बाद बहरीन अचानक कैसे इस जंग में कूत पड़ा तो आपको बता दे कि बहरीन एबराहम एकॉर्ड का सदस्य है और इरान इस समू के देशों के शियाल संख्यक समुदाय का इस्तेमाल अक्सर मिडलीस्ट में अस्तिरता फैलाने के लिए करता है और इरान ने साओधी अरब में भी शियाल संख्यकों को भड़का कर पहले भी कुछ ऐसा ही किया है दरसल इस पूरे घटना करम के बीच गांबिया में Organization of Islamic Cooperation यानी OIC की बैठक चल रही है जिसमें इरान इस समूं के देशों पर इसराइल से रिष्टे तोड़ने का बार बार दबाव बना रहा है चुकि इरान ने अभी तक अपने जितने भी प्रॉक्सीज को इसराइल के खिलाफ इस्तमाल किया है वो अपने मकसद में कही न कही चूग गए है इरान ने गाजा में हमास, वेस्ट बेंक में फिलिस्तीनी इसलामिक जिहाद और लिबनान में हिजगुला और यमन में हूती का इस्तमाल किया है और अब वो इराक और सीरिया में प्रतिरोधी समूं के जरिये इसराइल पर हमले करा रहा है और अब इरान बहरीन को भी इस प्रोक्सी बॉर में गसीट रहा है गांबिया में इरानी विदेश मंतरी अब्दुल हुसेन अमीर अब्दुलाहेन ने साओधी अरब के विदेश मंतरी से मुलाकात की थी और उस वक्त इरान ने ये संदेश दिया था कि बहरीन जो साओधी का करीबी दोस्त है वो उसको भी अस्थिर कर सकता है और ये सारा खेल इसराइल पर दबाव बनाने के लिए चल रहा है क्योंकि साओधी अरब ने भी इरान दोरा इसराइल की तरफ दागी गई कई मिसाहिलों को हवा में मार गिराया है